हेलो दोस्तों, मैं आपका दोस्त Arik James और स्वागत करता हूं आपका मेरे YouTube channel all ethical Gyan में। और thanks करता हूं, धन्यवाद करता हूं आपका मुझे सपोर्ट करने के लिए, आप लोगों के प्यार के लिए, वीडियोस को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए। और दोस्तों और दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं lovely Inu टोकन के रिगार्डिंग की बहुत सी वीडियोज़ आ रही हैं, बहुत से लोग न्यूज़ दे रहे हैं दोस्तों की जो lovely Inu की ऑडिट है ये कंप्लीट हो जाएगी फाइव December को। और दोस्तों इसी चीज़ को लेकर हम बात करेंगे कि क्या ये जो डेट lovely Inu की तरफ से फाइनल कर दी गई है या इसको सिर्फ एक हाई बनाकर, एक सिर्फ न्यूज़ बनाकर इसको फैलाया जा रहा है, इसको एक अफवाह बनाकर फैलाया जा रहा है। सो दोस्तों बने रहिए मेरे साथ इस वीडियो में बिल्कुल लास्ट तक। और दोस्तों अपने पॉइंट पे आने से पहले एक बार छोटा सा एक दो सेकंड हम देख लेते हैं कि lovely Inu के होल्डर्स कितने हो चुके हैं। और हम हैं डेक्सटूल डॉट आई ओ की वेबसाइट के ऊपर और lovely Inu और डब्ल्यू बी एन बी का पेयर ओपन किया हुआ है और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं होल्डर्स इसके जो 48,000 हो चुके हैं। और दोस्तों अभी इस हफ्ते की शुरुआत है और बिल्कुल कोशिश रहेगी lovely Inu की कि इसके होल्डर इस हफ्ते में 50,000 हो जाएँ। सो दोस्तों ये एक बहुत बड़ी न्यूज़ है कि जो इसकी कम्युनिटी है वो स्ट्रॉन्ग हो रही है, क्योंकि lovely Inu का प्राइस तो डाउन जा रहा है लेकिन इसकी कम्युनिटी स्ट्रॉन्ग हो रही है, लोग इसमें इन्वेस्ट कर रहे हैं, धीरे धीरे लोगों को इसके बारे में पता चल रहा है। और सबसे पहली बात मैं आपको बोलना चाहता हूं कि कोई भी रातों रात अमीर नहीं होता है। जब आप टेलीग्राम के ऊपर जाते हैं तो लोग बोलते हैं कि इतने दिन रह गए हैं दिसंबर ख़त्म होने में, क्या वन डॉलर जाएगा? तो दोस्तों ऑब्वियसली नहीं जाएगा और सबको पता है कि ये नहीं जाएगा, बिल्कुल भी नहीं जाएगा, क्योंकि रात एक ही रात में लोग अमीर नहीं हो जाते हैं। अभी जो हमारे फिल्म इंडस्ट्री के जो बड़े बड़े सुपरस्टार लोग हैं उनके पास भी दोस्तों अगर आप उनकी प्रॉपर्टी देखोगे तो करोड़ों में है, लेकिन वो पैंतीस सौ, छत्तीस सौ करोड़, सात सौ करोड़, किसी की बारह सौ करोड़, किसी की तीन हज़ार करोड़ ऐसे हैं। और lovely Inu लोगों ने हंड्रेड करोड़ से लेके मतलब बिलियंस में बाई करके रखा हुआ है। और आप सोचो कि अगर ये वन डॉलर चला गया तो वो सुपरस्टार लोग तो पीछे रह जाएंगे और सबसे अमीर लोग lovely Inu के होल्डर बन जाएंगे। सो ये पॉसिबल नहीं है कि अभी ये दिसंबर में वन डॉलर जाएगा। हाँ, हो सकता है कुछ अच्छा प्रॉफिट आप लोगों को ये दे दे, ठीक है। तो बहुत से लोग वहाँ पे lovely Inu के जो एडमिन है उनसे क्वेश्चनिंग करते हैं कि ये इतने दिन रह गए हैं, अभी इतने दिन बच गए हैं, क्या ये वन डॉलर जाएगा? आप लोग कैसे बोल सकते हो कि वन डॉलर जाएगा? और वो लोग आगे से बोलते हैं कि हमारा विज़न है, हम इसको लेके जाएंगे। सो, ऐसा नहीं होता है दोस्तों cryptocurrency में। और अभी दोस्तों हम लोग बात कर लेते हैं उस न्यूज़ के रिगार्डिंग। तो और दोस्तों ये है site weeks in a year dot website करके। और मैं आपको पहले बता दूं दोस्तों कि इसी वेबसाइट से एक बार एक आर्टिकल निकल कर आया था कि जो lovely Inu है वो वज़ीर एक्स पर लिस्ट होने के लिए जा रहा है, लेकिन उसको लेकर अभी तक कोई बात नहीं कि lovely Inu ने अभी तक lovely Inu ने ऐसा कुछ बताया ही नहीं है कि हम लोग इसको वज़ीर एक्स पे लिस्ट करने के, के लिए जा रहे हैं। और दोस्तों यही बात आप लोग देखिए कि lovely Inu की ओर से कोई भी ऑफिशियल न्यूज़ नहीं आई है कि हम लोग lovely Inu की जो सर्टिक ऑडिट है उसको कंप्लीट करने के लिए जा रहे हैं पाँच दिसंबर को। और यहाँ पर इन भाई साहब ने तो लिख दिया है, उठा के लिख दिया है और इन्होंने भी ठीक लिखा है, लेकिन जो यूट्यूबर्स लोग हैं जो हाई बना रहे हैं, जो अफवाह फैला रहे हैं, वो आप लोग देख सकते हैं। इन्होंने आप लोगों को मैं यहाँ पे पढ़ के बताता हूँ, जब मैंने इस आर्टिकल को पूरा रीड किया है तो इन्होंने भी सिर्फ अपने ट्रैफिक लाने के लिए अपनी वेबसाइट के ऊपर ये सब किया है। और अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो इन्होंने लिखा है lovely Inu CertiK audit date prediction. यहाँ पे इन्होंने गैस किया है, प्रेडिक्शन की है, किसी तरीके से कोई मेथड यूज़ किया होगा और प्रेडिक्शन की होगी कि हाँ पाँच दिसंबर तक इसकी जो सर्टिक ऑडिट है वो कंप्लीट हो सकती है। और आगे मैं आपको एक और चीज़ बता देता हूँ इसी वेबसाइट पर, अगर मैं इसको पूरा आपको पढ़ के बताऊँगा दोस्तों तो बहुत लंबी वीडियो हो जाएगी और लंबी वीडियो लोग देखते नहीं हैं, इससे चैनल की हमारे की जो रैंकिंग है वो डाउन जाती है, वीडियो की रैंकिंग डाउन जाती है। सो एक और चीज़ मैं आपको बताता हूँ, आप लोग यहाँ पे इस लाइन को पढ़िए एक बार। यहाँ पे इन्होंने लिखा है assessment of Lovely Inu project and CertiK audit date, कि इन्होंने सिर्फ असेसमेंट की है, जो lovely Inu के ऑनर हैं उनसे इनकी कोई बात नहीं हुई है सर्टिक ऑडिट के रिगार्डिंग। और दोस्तों सबसे पहली बात यह है कि जो lovely Inu को जब कोई भी अनाउंसमेंट करनी होती है, अपने जो होल्डर्स को कोई भी इंफॉर्मेशन देनी होती है, वो या तो टेलीग्राम के ऊपर पोस्ट करते हैं या वो अपने ट्विटर होल्डर ट्विटर या वो अपने ट्विटर अकाउंट के ऊपर पोस्ट करते हैं। सो दोस्तों आगे अगर आप देखेंगे तो अगर यहाँ पे आप लोग इसको पढ़ेंगे तो इन्होंने लिखा है it has been predicted by expert and various other research that the Lovely CertiK audit will be completed on fifth December 2021। इन्होंने भी यहाँ पे ये बोला है कि ये जो है एक्सपर्ट्स के द्वारा इसको प्रेडिक्ट किया गया है, एक असेसमेंट, एक गैस किया गया है कि पाँच दिसंबर को lovely Inu की जो ऑडिट है वो कंप्लीट हो जाएगी। सो दोस्तों जो मार्केट है यहाँ पर कोई भी बिल्कुल एग्जैक्ट प्रेडिक्शन नहीं कर सकता है, कोई भी आपको एग्जैक्टली नहीं बता सकता है कब मार्केट अप जाएगी कब मार्केट डाउन आएगी। वो सिर्फ थोड़ी असेसमेंट होती है न्यूज़ को देखकर और मार्केट को देखकर थोड़ी लोग असेसमेंट कर लेते हैं और प्रॉफिट वहाँ से निकाल लेते हैं। और दूसरी बात यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे इन्होंने लिखा है but it may be delayed by ongoing market news like introduction on crypto bill on 29 November and other market factor। और यहाँ पर इन्होंने अपनी सारी बात को एकदम से ख़त्म कर दिया। इन्होंने जो बोला है कि 5 दिसंबर को इसकी जो ऑडिट है वो कंप्लीट हो जाएगी, इस बात को इन्होंने बिल्कुल यहाँ पे नकार दिया है कि ये जो आने वाले टाइम में ऑनगोइंग मार्केट की वजह से जो न्यूज़ है, जो मार्केट में न्यूज़ फैल रही है crypto बिल को लेकर, उसकी वजह से ये डिले भी हो सकती है। सो दोस्तों यहाँ पर अगर आप कल को इनको पूछोगे पाँच दिसंबर को अगर कंप्लीट नहीं हुई तो अगर इनको आप पूछने जाओगे तो ये बोलेंगे मैंने ये भी तो बोला था कि ये डिले भी हो सकता है मार्केट बिल के कारण, crypto मार्केट बिल के कारण। ठीक है दोस्तों, सो अभी तक ऐसा कुछ भी आप अपने माइंड में ऐसी सेटिंग मत कर लीजिएगा कि हाँ पाँच दिसंबर को lovely Inu की जो सर्टिक ऑडिट है वो कंप्लीट हो जाएगी और lovely Inu एकदम से बूम करेगा और हमें बहुत ज़्यादा पैसा देगा।
तो मैं आपको यही बोलता हूं दोस्तों, थोड़ा धैर्य रखिए, संयम रखिए और lovely Inu को सपोर्ट करते रहिए, ठीक है। अपना जो पैसा आपने इन्वेस्ट किया है उसको ट्रस्ट वॉलेट में डाल के छोड़ दीजिए, ठीक है। और कम से कम एक दो साल के लिए आप इसको भूल जाइए कि ये वन डॉलर जाने वाला है। आपको अगर आप चाहें तो इसमें ट्रेडिंग कर सकते हैं, मैं नहीं बोलता कि आप आपका पैसा है भाई साहब, आपका पैसा है, आप जैसे मर्जी करें। मैं आपको रिकमेंड नहीं करता हूँ आप ट्रस्ट वॉलेट में रखिए या ट्रेडिंग कीजिए, जैसे आपको ठीक लगता है वैसे कीजिए। लेकिन अगर आप एक अच्छा प्रॉफिट चाहते हैं तो आपको होल्ड करना पड़ेगा, आपको संयम रखना पड़ेगा, थोड़ा वेट करना पड़ेगा। सो दोस्तों, आज की वीडियो ऑलरेडी बहुत लंबी हो चुकी है, आज की वीडियो में इतना ही। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है, इंटरेस्टिंग लगी है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके bell icon को प्रेस कर दीजिए कि आने वाली हर वीडियो का notifiction आप तक पहुंच सके। Thank you so much.